हेलो फ्रेंड्स, InfoLap में आप सभी का स्वागत है। आज की वीडियो हमारी काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है उन लोगों के लिए जो जॉब करते हैं या फिर गवर्नमेंट जॉब्स की तैयारी कर रहे हैं। फ्रेंड्स, जब कभी भी आप जॉब एप्लीकेशन फॉर्म भरते हो, चाहे वो किसी प्राइवेट कंपनी का हो या फिर गवर्नमेंट जॉब का, वहाँ पर एक पर्टिकुलर क्लॉज दिया होता है एंड उस क्लॉज के अंदर स्पेसिफिकली लिखा होता है, ध्यान से सुनना, उस क्लॉज के अंदर स्पेसिफिकली लिखा होता है क्या आपके खिलाफ में कोई भी कोर्ट केस पेंडिंग है या फिर कोई पुलिस कंप्लेन या FIR पेंडिंग है। ऐसी सिचुएशन में काफ़ी सारे एप्लीकेंट्स ऐसे होते हैं जो सोचते हैं कोई छोटी मोटी कंप्लेन उनके खिलाफ में पेंडिंग है या फिर उनके खिलाफ में कोई कोर्ट केस पेंडिंग है और वो वहां पर नो का ऑप्शन सेलेक्ट कर देते हैं। एंड उसका रिजल्ट होता ये है कि जब आपकी कोई Sarkari naukri लगती है और बाद में जो है डिपार्टमेंट को पता चलता है इस चीज़ के बारे में, तो वो आपको show cause notice इशू कर देते हैं। एंड ऐसे छोटी मोटी कंप्लेन या फिर किसी केस के चलते आपकी जो है गवर्नमेंट जॉब जा भी सकती है और अगर आपकी प्राइवेट जॉब है तो वो भी जा सकती है और आपके विरुद्ध एक्शन हो सकता है। और ऐसी सिचुएशन में आपकी फाइनेंशियल पोजीशन भी अफेक्ट होगी और मेंटल पोजीशन भी। फ्रेंड्स, आज का अपना जो वीडियो है इसका सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट यही क्लॉज है और इस क्लॉज को जब आप भरते हैं किसी भी जॉब एप्लीकेशन फॉर्म में, तो अगर आपके खिलाफ में कोई जो है पुलिस केस जो है वो पेंडिंग है या फिर कोई कोर्ट के अंदर कोई अदर सिविल डिस्प्यूट पेंडिंग है या इस तरीके का कोई अन्य पुलिस कंप्लेन या फिर केस पेंडिंग है, तो आप उसकी इन्फॉर्मेशन अपने जॉब एप्लीकेशन के अंदर ज़रूर दें और वहाँ पर येस का ऑप्शन सेलेक्ट करें। एंड फ्रेंड्स, एक और बात मैं आपको बताता हूँ, जब आपके खिलाफ में कोई कोर्ट केस पेंडिंग होता है, ऐसे में वहाँ पर अगर आप एक्यूज्ड हैं या फिर को एक्यूज्ड हैं तो आपके खिलाफ कोर्ट में केस चलता है और फिर फाइनल वर्डिक्ट आती है, फाइनल जजमेंट आती है। एंड जजमेंट आने पे हो सकता है आपको बाइज्जत बरी भी कर दिया जाए या फिर हो सकता है आपको कन्विक्ट किया जाए, आपको सज़ा भी मिलेगी और फाइन भी हो सकता है। बट जब तक कोर्ट की फाइनल जजमेंट नहीं आती तब तक आप आरोपी हैं, तो अपने एप्लीकेशन फॉर्म के अंदर आप येस करें और आपको बिल्कुल भी कोई घबराने की ज़रूरत नहीं है, आपके खिलाफ कुछ नेगेटिव नहीं होगा। तो जॉब एप्लीकेशन फॉर्म के अंदर हमेशा जो है अगर आपके खिलाफ में कोई केस पेंडिंग है तो वहाँ पर येस सेलेक्ट करें। बिल्कुल भी इस तरीके से ना सोचें कि अगर आप वहाँ पर येस सेलेक्ट करेंगे तो चीज़ें आपके खिलाफ जाएंगी, आपके खिलाफ नेगेटिव होगा और आपको नौकरी नहीं मिलेगी। मेरे पास में कई बार जो है व्यूअर्स की क्वेरी आती है कि उनका जो है गवर्नमेंट जॉब के अंदर सिलेक्शन हो गया और वहाँ पर उन्होंने अपने खिलाफ जो कोई केस चल रहा है उसको डिस्क्लोज नहीं किया है एंड बाद में जॉब ज्वाइन करने के बाद में उन लोगों को जो है show cause notice इशू हो जाता है और फिर उसका जो रिप्लाई देना है वो काफ़ी मुश्किल हो जाता है, क्योंकि फिर वहाँ पर आप अपॉलोजी के अलावा कोई अदर रीज़न नहीं शो कर सकते। एंड कई बार ऐसा होता है कि जब आप जॉब एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप करते हैं तो कंपनी या फिर गवर्नमेंट नौकरी में पुलिस वेरिफिकेशन सर्टिफिकेट मांगते हैं। एंड पुलिस वेरिफिकेशन के अंदर अगर आपके खिलाफ में कोई पुलिस कंप्लेन या कोई केस पेंडिंग है तो वो सारी चीज़ें आ जाती हैं, then you will be into a difficult situation. तो फ्रेंड्स, चाहे प्राइवेट नौकरी हो या फिर Sarkari naukri, अपनी जॉब एप्लीकेशन फॉर्म के अंदर एकदम करेक्ट डिटेल्स ही एंटर करें। आई होप फ्रेंड्स आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। सो लाइक बटन को प्रेस करें। आपका कोई भी लीगल क्वेरी है या फिर डाउट है तो आप मेरे को कमेंट बॉक्स या ईमेल के थ्रू भेज सकते हैं। ईमेल मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। चैनल पे आप नए हैं और हमारे चैनल को आपने अब तक नहीं सब्सक्राइब किया है तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करें एंड बेल नोटिफिकेशन को प्रेस करें for all latest updates and videos. Thanks for watching InfoLap.